मकान मालिक को पैसे की कमी होने के कारण यहां मकान सस्ती कीमत पर विकाओ है नमस्कार सर एक और नई वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से सुहगत है जहां पर हम आप के लिए लेकर आ चुके हैं इस बने बनाए मकान की जानकारी लेकर तो अगर आप इस बने हुए मकान की पूरी जानकारी प्रात गरना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंधतक देखें आपको पूरी जानकारी इसी छोटी सी वीडियो के माध्यम से दे दी जाएगी अगर सर आप हमारे चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे हैं तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और आपको बता देते हैं इस मकान की पूरी जानकारी तो सर यह जो आप मकान आपकी वीडियो स्क्रीन पर चल लहा है मोबाइल की स्क्रीन पर चल लहा है यह मकान आपको 1600 स्क्वार फिट की जमी पर बना हुआ मिल जाता है जिसमें से सर बात कर लेते हैं मकान के साइट के रास्ते के बारे में तो यहां आपको मकान के साइट का रास्ता 13 फिट चोड़ा मिल जाता है जो कि आपको आने जाने के लिए किसी भी परकार की कोई दिक्कत वा कोई भी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ता है बात कर लेते हैं सर इस विकाव मकान में पने रूम की संख्या के बारे में कि आपको इस विकाव मकान में कितने रूम बने हुए मिल जाते हैं तो सर इस विकाव मकान में आपको कुल टोटल 15 रूम बने हुए मिल जाते हैं जिसमें से सर आपको 5 वेड़ रूम प्राप्त हो जाते हैं आपको इस मकान में 2 ट्वालेट प्राप्त हो जाते हैं एक आपको पूजा रूम प्राप्त हो जाता है जिसको मंदिर रूम भी कह सकने है और आपको इसमें एक किचन भी प्राप्त हो जाता है मकान का डेजाइन बहुत ही अच्छा डेजाइन है जो कि आप वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं मकान की कंडिसन बहुत ही अच्छी कंडिसन है जो कि आप वीडियो के माधिम से देख रहे हैं तो बात कर लेते हैं सर इस विकाओ मकान के मालिक के बारे में उनका क्या नाम है हम आपको बता देते हैं तो सर मालिक का नाम सिलफी राज है जो इस मकान की ओनर है और यहां वो मकान बेचना चाहती है जो कि उनके दादा जी का बनवाया हुआ मकान है जो कि उनके पास कुछ पैसो की कमी के कारण यह मकान वह बेचना चाह रहे हैं तो उन्होंने इस मकान की कीमत क्या रखी है हम आपको बता देंगे वह सर पहले सर इस मकान में हम आपको कौन कौन से चीज़े प्राप्त होंगी उसके बारे में जानकारी दे देते हैं तो इस विखाओ मकान में सर आपको पांच वेडरूम इसमें आपको ऐसी कूलर, फ्रीज, टेवल फैन, छतव आले फैन, कुरसी, मेज, टेवल ये कुछ आपको इस में मिनने वाला है तो सर बात कर लेते हैं पानी की विवस्था के बारे में आपको यहां से पानी कहां से प्राप्त होगा तो यहां पर आपको पानी समर से भलके माधम से प्राप्त हो जाएगा मकान में आपको किसी विपरकार की कोई दिक्कत वा कोई भी मुसीवत का सामना नहीं करना पड़ेगा तो सर बात कर लेते हैं कि इस विकाओ मकान में आपको लाइट कैसी देखने को मिल जाती है तो sir इस बिकाव मकान में आपको light बड़ी हा रंगीन देखने को मिल जाती है white color, red color, green color, इत्याद ऐसी light के आपको इस मकान में देखने को मिल जाती है तो sir बात कर लेते हैं मकान, market के बारे में कि आपको market कितनी दूरी पर प्राप्त होगा तो सर यहां से मार्केट आपको मातर 2 किलो मीटर की दूरी पर प्राप्त होगा रेलवे स्टेशन की बात करते हैं तो रेलवे स्टेशन यहां से आपको 3 किलो मीटर की दूरी पर प्राप्त होगा इस्कूल कॉलेज की बात कर लेते हैं तो इस्कूल कॉलेज यहां से सर आपको 7 किलो मीटर की दूरी पर प्राप्त होगा यहां से बात कर लेते हैं सर नेशनल हाइवे के बारे में कि आपको कितने दूरी पर मिल जाएगा तो National Highway सर आपको केवल 500 मीटर की दूरी पर प्राप्त हो जाएगा और यहां से सर पिट्रोल टंकी की बात कर लेते हैं तो यहां से पिट्रोल टंकी आपको मकान से मातर 3 किलो मीटर की दूरी पर ही प्राप्त हो जाती है यहां पर Play Garden की सर बात कर लेते हैं प्ले गार्डन आपको 15 किलोमेटर की दूरी पर प्राप्त हो जाता है मकान आप देख सकते हैं अच्छे डिजैन के साथ है इस मकान में आपको सेटिंग ट्वालेट भी प्राप्त हो जाता है तो सर बात कर लेते हैं कि इस भीकाव मकान का प्राइज कितना रखा गया है वह इ यह मकान जो है आपको 25 लाग रूपए में दे दिया जाएगा जी हाँ सर अर्जेंट होने के कारण यह मकान आपको केवल 25 लाग रूपए की कीमत पर दे दिया जाएगा तो सर अब बात कर लेते हैं इस Bigow मकान के location के बारे में उस से पहले सर हम आपको एक जनकारी और दे देन चाहते हैं कि अगर आप हमारे चैनल के माध्यम से अपना कोई भी मकान, प्लोट, जमीन, सेल करवाना चाहते हैं, अथवा बेचना चाहते हैं, तब भी आप हमसे संपर कर सकते हैं, संपर करने के लिए सर नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स पराप्त हो जाता है, वहाँ पर वीडियो आपकी यूटूब चैनल पर अप्लोट कर देंगे, सेल होने के बाद आप से ना कोई कमीशन ना आप से कोई रिस्वत ली जाएगी, आपकी वीडियो हमारे यूटूब चैनल पर फ्री में अप्लोट कर दी जाएगी, तो सर बात कर लेते हैं इस विकाव मकान के लूकेशन के बारे में तो सर यह मकान आपको मध्य प्रदेश राज जिके ग्वालियर में बना हुआ मिल जाता है, जी हां सर, ग्वालियर में यह मकान आपको कहां पड़ेगा, उसकी जनकारी हम दे देते हैं, ग्वालियर में सर यह मकान आपको ठाटी पुर में बना हुआ मिल जाता है सेक्टर 2 में आपको यह मकान बना हुआ मिल जाता है मकान एकदम लक्जरी डिजाइन का है जो कि आप वीडियो के मादियम से देख सकते हैं तो सर अगर आप किसी अन्य राज़ से हैं या किसी अन्य डिश्टिक्स से हैं और वहाँ के सस्ते विकाव मकान अगर आप सहर में बने हुए मकान के तलास कर रहे हैं और या आप मकान कोई लेना चाहते हैं तो आप हमसे संपर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में जाकर आप हमें बता सकते हैं कि आपको किस जगा के सस्ते विकाव मकान खरीदना है वह कितने प्राइज तक खरीजना है तो हम अपने वहाँ के जो प्रॉप्टी डीलर होगे हम उनसे संपर करके मकान की वीडियो बनाकर जो चैनल पर अपलोड कर देंगे तो आपको भी मकान की प्राप्ति हो सकती है तो सर हमारे इस चैनल पर आपको सस्ते से भी सस्ते विकाव मकान की जानकारी आपके द्वारा बताए गए लुकेशन के माध्यम से दे जाती है तो अगर आप चैनल पर पहले बार सर विजिट करते हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब जरू करें आपको आगे भी चलके इसी प्रकार के सस्ते विकाव मकान की जानकारी दे जाती है तो सर इस मकान के ऊपर आपको एक पानी की टंकी भी लगी हुई प्राप्त हो जाती है जिससे आप लाइट ना आने पर उसका भी प्रियोग कर सकते हैं तो सर तब तक के लिए हम आप से इस वीडियो से अलविडा चाहते हैं मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ वा अन्य सस्ते विकाव मकान के साथ तो चैनल पर सर अगर आप पहले बार विजड कर रहें तो चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले साथ ही साथ में वेल आइकन की घंटी का बटन दवाना ना भूले आपको ऐसे ही आग्गे चलके वीडियो मिलती रहेंगी तब तक के लिए दोस्तों धन्य